डे थ्री मतलब कि 10 अप्रैल 2024 का हमारा स्टडी प्लान रहेगा। हमें टोटल सब्जेक्ट्स में आठ घंटे देने हैं, English में ढाई घंटे, मैथ्स में दो घंटे, Reasoning में एक घंटा और General Awareness में ढाई घंटे। यहाँ पे मैंने शेड्यूल लिखा हुआ है, आप इसको अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो आगे पीछे करके। और यहाँ पे मैंने शेड्यूल देते वक्त एक बात का ध्यान रखा है, यहाँ पे मैंने वन आवर का गैप दिया है, वन आवर का ब्रेक यहाँ पे दिया है और वन आवर का ब्रेक मैंने यहाँ पे दिया है। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हो। English रीडिंग में हमें क्लास सिक्स की एनसीईआरटी का चैप्टर थ्री पढ़ना है। करंट अफेयर्स में हमें जनवरी 2024 के मंथली करंट अफेयर्स का 30 से 60 क्वेश्चंस तक करने हैं और English वोकेबलरीज में हमें वोकैब्स 20 करने हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस 15 करने हैं, मतलब 30 से 45। इडियम्स हमें 21 से 30 तक पढ़ने हैं और फ्रेजल वर्ब्स हमें पाँच करने हैं 10 से 15 तक। जो भी आपके सोर्स हैं English वोकेबलरीज में आप वो यूज़ कर सकते हो। Books हो गई या कोई भी चीज़, या आप किसी टीचर से बैच कर रहे हो तो उसका भी हम आप कंटेंट यूज़ कर सकते हैं। Static GK में हमें Sports Terms पढ़ना है क्रिकेट और फुटबॉल का, और English Grammar में हमें वर्ब बेसिक पढ़ना है वीडियो और नोट्स और बुक अपना यूज़ करके। वर्ब बेसिक की हमें जो है यहाँ पे क्लास थ्री करनी है, मतलब हमने वर्ब बेसिक को मैंने टू वीक्स का टाइम दिया है, तो हमें टू वीक्स में कंप्लीट करना है वर्ब बेसिक को, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपना शेड्यूल कर लो। Reasoning में हमें इमेज क्वेश्चंस करने हैं और उसकी क्लासेस करनी है और उसके 20 प्रीवियस क्वेश्चंस भी करने हैं सीजीएल 2023 प्री में जो आए हुए हैं। ये जो पीडीएफ है आपको वो हमारे WhatsApp Group में मिल जाएगा और WhatsApp Group का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। जनरल स्टडीज़ वन में हमें History का Indus Valley Civilization और उसमें जो रिमेनिंग पार्ट रह गया, क्योंकि हमने डे टू में करा था तो उसका कुछ रिमेनिंग पार्ट अगर रह गया होगा तो हमें कंप्लीट करना है वीडियो या बुक या नोट्स से। और मैथ्स में हमें क्लास थ्री देखनी है परसेंटेज की और उसके नोट्स बनाने हैं जो भी आपके सोर्स होंगे, जो भी आप क्लासेस वगैरह ले रहे होगे। तो परसेंटेज का मैं अप्रॉक्स ट्वेंटी क्लासेस मान के चल रहा हूँ कि परसेंटेज में बीस क्लासेस जो बच्चे पढ़ रहे हैं टीचर वगैरह का बैच लेकर, मैं मान के चलता हूँ कि वो बीस जो है क्लासेस उनको देखनी है, तो उस हिसाब से मैं यहाँ पे अपना लेके चल रहा हूँ क्लासेस को। जनरल स्टडीज़ टू में इंडियन Polity में हमें शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मतलब कि संविधान की अनुसूचियाँ हमें करनी है वीडियो और अपने बुक्स या नोट्स से। और मैथ्स में हमें कैलकुलेशन करना है और रिवीजन जो भी हमारा इस क्लास में वीडियो में हमने देखा। और हमें टेबल्स लिखने हैं तीन से चौदह तक और स्क्वायर लिखने हैं फोर से नाइनटीन तक और क्यूब्स लिखने हैं दो से दस तक। जिस भी बच्चे के पास कोई बैच वगैरह है तो आप उसका यूज़ करके बुक्स वगैरह का यूज़ करके आप कर सकते हो। और जिनके पास कोई भी बुक्स वगैरह नहीं है उनके लिए मैं सजेस्ट कर दूंगा चीज़ें, तो वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा का सारा मिल जाएगा।